मारुति सुजुकी ने अपनी नई ग्रैंड विटारा इंडिया में रिवील कर दी है, जो कि सीधा कॉम्पीट करती है Hyundai Creta, Kia Seltos और स्कोडा कुशाक जैसी गाड़ियों से। तो आज की इस video में हम compare करने वाले हैं मारुति की ग्रैंड विटारा को सेगमेंट की किंग जो है अपनी Hyundai Creta, उसके साथ आज हम इस video में उसको compare करने वाले हैं और देखेंगे कौन सी गाड़ी जो है आपके लिए बेहतर ऑप्शन हो सकती है। तो चलिए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इन दोनों गाड़ियों के डायमेंशंस से। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रैंड विटारा के डायमेंशंस के बारे में। ग्रैंड विटारा की जो लेंथ है वो है 4345 mm, वहीं पे क्रेटा की 430 mm है। ग्रैंड विटारा की विड्थ 1795 mm, वहीं पे क्रेटा की विड्थ 1790 mm और हाइट जो है ग्रैंड विटारा की हमें देखने को मिलती है 1645 mm, वहीं पे क्रेटा की हाइट 1635 mm और व्हील बेस यहाँ पे ग्रैंड विटारा का 2600 mm देखने को मिलता है, वहीं पे क्रेटा का व्हील बेस 2610 mm का व्हील बेस यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। पर अगर रियल लाइफ में हम इसके बारे में बात करेंगे तो यहाँ इन दोनों गाड़ियों में हमें ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। exterior लुक्स की हम बात करेंगे तो मुझे पर्सनली ज़्यादा जो है ग्रैंड विटारा अच्छी लगी। अब बात करते हैं interior से, तो interior में भी मुझे ज़्यादा पर्सनली ग्रैंड विटारा ही अच्छी लगी। ग्रैंड विटारा में हमें हेडअप डिस्प्ले मिलता है, एम I D मिलती है, वायरलेस चार्जिंग मिलती है, पर ये तीनों ही features हमें सिर्फ इसके स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाले वेरिएंट में ही देखने को मिलते हैं, माइल्ड हाइब्रिड वाले वेरिएंट्स में हमें नहीं मिलते हैं। वहीं पे क्रेटा में हमें कोई भी हेडअप डिस्प्ले नहीं मिलती है, पर वायरलेस चार्जिंग और डिजिटल जो इसकी एम I D है फुल्ली डिजिटल क्रेटा में हमें मिलती है। वहीं पे ग्रैंड विटारा में जो हमें स्क्रीन की साइज़ मिलती है, इंफोटेनमेंट की साइज़, वो है नाइन इंचेस की। वहीं पे क्रेटा में हमें टेन पॉइंट टू इंचेस की साइज़ जो है देखने को मिलती है। ग्रैंड विटारा का स्टीयरिंग व्हील जो है वो एकदम नॉर्मल है जैसे बाकी गाड़ियों में आता है। वहीं पे क्रेटा का जो है वो डी शेप्ड स्पोर्टिश थोड़ा लगता है क्रेटा का। ग्रैंड विटारा में मिलने वाली जो ड्राइवर सीट है उसे हमें मैनुअल ही एडजस्ट करना पड़ता है। वहीं पे क्रेटा में हमें electronically adjustable eight way power adjustable अपन सीट को कर सकते हैं, वो क्रेटा में मिलता है, वो ग्रैंड विटारा में नहीं मिलता है। ग्रैंड विटारा में हमें वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले का सपोर्ट देखने को मिलता है। वहीं पे क्रेटा में भी ये सपोर्ट देखने को मिलता है, पर क्रेटा के जो टॉप वेरिएंट के नीचे वाले वेरिएंट्स हैं जिनमें एट इंचेस की जो स्क्रीन आते हैं उन्हीं में ही ये वायरलेस का सपोर्ट मिलता है। अगर हम बात करेंगे टॉप मॉडल की टेन पॉइंट टू इंचेस वाली डिस्प्ले आती है, उसमें हमें वायरलेस वाला सपोर्ट नहीं मिलता, उसमें अपने को वायर लगा के ही एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो चलाना पड़ता है। दोनों ही गाड़ियों में हमें वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिलते हैं, पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलती है।
और इसी के साथ दोनों ही गाड़ियों में हमें आ, कार के जो कनेक्टेड features होते हैं, जैसे कि सुजुकी कनेक्ट आता है और क्रेटा में यहाँ पे हमें ब्लू लिंक के features देखने को मिलते हैं। पर ब्लू लिंक में हमें ज़्यादा features देखने को मिलते हैं, वहीं पे ग्रैंड विटारा में हमें 40 प्लस features मिलते हैं तो क्रेटा में 50 प्लस features देखने को मिलते हैं। साउंड सिस्टम की अगर हम बात करेंगे तो ग्रैंड विटारा में हमें सिंपल आर्किमिस के स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, वहीं पे क्रेटा जो है उसमें हमें प्रीमियम साउंड क्वालिटी वाले बोस के स्पीकर्स विथ सब वूफर भी देखने को मिलता है। अब बात करेंगे इन दोनों ही गाड़ियों के सेफ्टी के बारे में। तो ग्रैंड विटारा जो बेस्ट है मारुति सुजुकी ब्रेजा और एस्क्रॉस वाले सेम प्लेटफॉर्म पे, तो ब्रेजा का जो क्रैश टेस्ट हुआ था उसमें उसको फोर स्टार मिले थे। तो हम ग्रैंड विटारा से भी लगभग उसी के आसपास जो है स्कोर्स की उम्मीद रख सकते हैं। और बात करेंगे क्रेटा की, तो क्रेटा का जो ग्लोबल एनकैप द्वारा जो क्रैश टेस्ट हुआ था उसको उसमें थ्री स्टार्स मिले थे। तो क्रेटा जो है थोड़ी अनसेफ पड़ जाती है ग्रैंड विटारा के सामने। ग्रैंड विटारा का जो मिड वेरिएंट है उस मिड वेरिएंट से ही हमें इस गाड़ी में छः एयरबैग्स देखने को मिलते हैं। वहीं पे क्रेटा जो है, क्रेटा में भी छः एयरबैग्स आते हैं। नाइट एडिशन और टर्बो पेट्रोल वाले मॉडल में ही हमें सिक्स एयरबैग्स जो है देखने को मिलते हैं। बाकी जो एस एक्स ऑप्शनल जो टॉप मॉडल है उसमें हमें सिक्स एयरबैग्स नहीं मिलते हैं। तो ऐसे ही बाकी सारे सेफ्टी features जो है दोनों दोनों ही गाड़ियों में सेम है, पर एक जो ज़्यादा सेफ्टी फीचर जो है ग्रैंड विटारा में मिलता है वो है हिल डिसेंट कंट्रोल, जो कि क्रेटा में हमें नहीं मिलता है। तो यहाँ पर क्लियरली ग्रैंड विटारा जो है ज़्यादा सेफ नज़र आती है क्रेटा के सामने। अब बात करते हैं इन दोनों ही गाड़ियों की इंजन ऑप्शंस के बारे में। तो ग्रैंड विटारा है जो हमें सिर्फ पेट्रोल में ही देखने को मिलेगी, वहीं पे क्रेटा जो है हमें पेट्रोल और डीजल दोनों ही ऑप्शंस के साथ मिलती है। तो अगर आपको एक ऐसी डीजल एसयूवी लेनी है तो आपको क्लियरली क्रेटा की तरफ ही जाना होगा, और अगर आपको पेट्रोल एसयूवी लेनी है तो आप इन दोनों में चूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बताने वाला हूँ ग्रैंड विटारा में मिलने वाले पेट्रोल इंजन्स के बारे में। तो ग्रैंड विटारा में हमें दो पेट्रोल इंजन्स देखने को मिलते हैं। एक है 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन जो कि माइल्ड हाइब्रिड सिस्टम के साथ आता है और वो पावर प्रोड्यूस करता है 103 PS की पावर और 137 न्यूटन मीटर का टॉर्क। वहीं पे जो दूसरा इंजन है वो भी 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन है जो कि स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड सिस्टम के साथ आता है। वो पावर प्रोड्यूस करता है 113 PS power और 122 न्यूटन मीटर का टॉर्क।
वहीं पे अगर हम क्रेटा में मिलने वाले पेट्रोल इंजन्स के बारे में बात करेंगे तो क्रेटा में हमें दो पेट्रोल इंजन्स देखने को मिलते हैं, एक है नेचुरली एस्पिरेटेड, दूसरा है टर्बो पेट्रोल। नेचुरली एस्पिरेटेड जो है वो 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 115 पीएस की और टॉर्क प्रोड्यूस करता है 144 न्यूटन मीटर का टॉर्क। वहीं पे क्रेटा में मिलने वाला जो टर्बो पेट्रोल वाला इंजन है वो 1.4 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 140 पीएस की पावर एंड 242 न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो क्लियरली यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेटा के दोनों ही इंजन्स जो है ग्रैंड विटारा के इंजन से ज़्यादा पावरफुल है और ज़्यादा टॉर्की है। अब हम बात करते हैं इन दोनों ही गाड़ियों के फ्यूल एफिशिएंसी के बारे में। तो ग्रैंड विटारा में हमें जो माइल्ड हाइब्रिड वाला ऑप्शन देखने को मिलता है उसके साथ हमें मैनुअल वाले में 21 की mileage जो है मिलती है, वहीं पे ऑटोमेटिक वाले में हमें 20 के एम पी एल की mileage मिलती है। वहीं पे स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला जो वेरिएंट है उसके साथ हमें बहुत ही अच्छी mileage 27.97 के एम पी एल की देखने को मिलती है। वहीं पे अगर हम क्रेटा के दोनों ही पेट्रोल इंजन्स की mileage के बारे में बात करेंगे तो हमें 17 के एम पी एल और 18 के एम पी एल की mileage ज़्यादा से ज़्यादा मिल सकती है। तो यहाँ पे क्लियरली हमें ये दिखाई देता है कि फ्यूल इफिशियंसी के बारे में ग्रैंड विटारा जो है वो क्रेटा से बहुत आगे निकल जाती है। तो अब बात आती है कंक्लूजन की कि आपको इन दोनों ही गाड़ियों में से कौन सी चूज़ करनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्रैंड विटारा के बारे में। तो ये गाड़ी उन लोगों को लेनी चाहिए जिन लोगों को ज़्यादा पावर से कोई मतलब नहीं है, जिनको एक बैलेंस्ड कार चाहिए जो कि सेफ भी है, इनफ पावरफुल भी है, mileage भी ज़्यादा देती है, ज़्यादा सफिशिएंट मतलब उसकी फ्यूल एफिशिएंसी ज़्यादा है और एक सेफ कार चाहिए, तो उन लोगों को ग्रैंड विटारा के साथ जाना चाहिए। अब बात करेंगे क्रेटा किन लोगों को लेनी चाहिए। तो जिन लोगों को ज़्यादा mileage से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और जिनको फ़न टू ड्राइव एक कार चाहिए तो उनको यहाँ पे क्लियरली क्रेटा के साथ चले जाना चाहिए। तो ये था इन दोनों ही गाड़ियों का कंपैरिजन। तो आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए आप ये कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए ऐसे ही videos आगे देखने के लिए। Thank you so much.